दोस्तो आज मैं आपको transformer की बहुत ही महत्पून जानकारी देने वारा हूँ तो इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना तो आज का जो topic हमारा वो है transformer की wire के उपर और transformer का input out भी आपको साथ मैं बता दूँगा कि आप कैसे input out का पता लगा सकते हैं और आपने देखा होगा transformer में बहुत सारी wires होती है उन wires में आपको कैसे find करना की कौन सी wire का क्या काम है और आपने देखा होगा कुछ transformer होते हैं जो 5 wire वाले होते हैं कुछ 4 wire वाले, कुछ 7 वाले, कुछ उससे उपर भी होते हैं किसी में तो बहुत सारी wire होती है तो आप घबरा जाते हो यार ये कौन सी वायर क्या काम करती है बिलकुल घबरा जाते हो तो बहुत ही simple है और बहुत ही साधा रण है ये दो तरीके से आप पता लगा सकते हैं एक आप multimeter के माध्यम से और एक आप बिलकुल supply के माध्यम से अब यहां पर जो आपको मैं transformer दिखा और धर पर 2 वायर, यानि कि 7 वायर के अंदर है, अब भाई पता कैसे लगाएं कि कौन सी वायर का क्या काम है, तो बहुत ही सिंपल है, सबसे पहले तो हम इसमें प्राइमरी और सेकंडरी का पता करेंगे, कि प्राइमरी का मतलब है कि कहां से हम 220 वोल्ट इंपूट के देंगे ठीक है, किसी भी ट्रांस्फोर्मर में आपको ज्यादा तर प्राइमरी की तरफ को आपको रेडड़ की वायर देखने के लिए मिलेंगे, खासकर कि लोगल ट्राइमर्भल में डेड़ की वायर को और गभी कभी अगर आप अरिजनल वाल ट्रांस्फोर्मर की बात करें, तो यहाँ पर बिल्कुल यूनिक और एक side को होती है जो primary होती है बिल्कुल एक side को होती है और दूसरे side को आपको secondary मिलेंगी तो यहाँ पर दिखिए इधर यह है 5 wire वाला एक side को इसमें 2 wire लगी है और इसमें 1 side को 2 wire लगी है तो जिस side को के माध्यम से इसमें पता करेंगे इसका रजिस्टेंस हम चेक करेंगे इन दोनु वायर का हम रजिस्टेंस चेक करेंगे कि कितना है मल्टिमेटर को हम resistance के mode पर रख लेते हैं इसको हम 200 ohms पर रख लेते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि इन दोनु वायर्स का resistance कितना है आखिर इन दोनु वायर्स का resistance है वो है 155 ohms ठीक है 155 ohms आप इसको buzzer के mode में भी check कर सकते हैं यह देखिए तो इसका जो resistance है वो है 156 ohms ठीक है अब जो primary wire होती है उसका जो resistance होता है वो हमेशा ज्यादा होता है अगर आप secondary वाले की बात करें तो इनके resistance आप check करेंगे तो इनका resistance बिल्कुल आपको बहुत कम देखने के लिए मिलेगा चलिए आपको ये भी दिखाता हूँ multimedia की किसी ये probe को लगा लीजिए उसके बाद एक एक करके आप check किजीजा यहाँ पर इसमें देखिए continuity beep आ रही है एक second पहले इसको मैं touch करके रखता हूँ, ठीक है? सही से इसमें देखिए इसमें continuity beep आ रही है इसमें continuity beep आ रही है इसमें आपको कोई भी continuity beep नहीं मिलेगी इसमें आपको continuity beep नहीं मिलेगी जिन तीनों में आपस में continuity beep आ रही है वो तीन आपस में एक एक output करती है यानि कि अगर ये तीन है तो ये 12-0-12 output करेंगी वैसे तो ये 12-0-12 के लिए यही ट्रासफोर्म बना हुआ है हो सकता है अठारा जिरो अठारा का भी हो वो तो अभी लाइन पे चेह करने पर ही पता चलेगा क्योंकि लोगों ट्रासफोर्म में लिखा नहीं होता कहीं भी ये कितना output कर रहे है तो यहाँ पर इन तीनों को हमने इस तरीके से मोड के रख लिया है अब यहाँ पन को हम गन्हार कर लेते हैं इन तीनों में हापस में continuity भी आ रही है तो यहाँ पर टोटे में ये तीनों एक ही output के लिए है अब इन दोनों को भी हमने अलग कर लिया है यानि कि इनका पेयर अलग है इनका पेयर अलग है और इन दोनों में आपस में कितना resistance आ रहा है 157 राउंड के something आ रहा था कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर इन दोनों एक ही है transformer के अंदर क्या होता है कि जो wires होती है यहाँ से start उठी है इसी में end होती है primary का secondary से कोई भी संबंद नहीं होता है primary का secondary से इसले संबंद नहीं होता है क्योंकि वो magnetic field के द्वारा वो electricity transfer करते है internally secondary को कुछ ऐसा होता है देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैं आपको खोशिश करता हूँ diagram बनाने के उतने खास तो मेरा art नहीं है फिर भी यह देखिए कुछ इस तरीके से यह दोनों वायर जो हमने दिखा इतने रेड गलर की यह दोनों यह यहाँ से start हुई यह भी red है और यह भी red है ठीक है यह red wire दो है यह अंदर से दोनों एक ही है यह यहाँ से शुरू हुई अंदर से winding हुई और उसका last सीरा यह है तो इस दोनों में हम देंगे तो यह पर magnetic field बनेगा देखिए घर पे light आते हैं इसी उसमें magnetic field होता है तो वहाँ पर वो magnetic field क्या होता है वहाँ पर इसको transfer करता है secondary को transfer करता है कुछ इस तरीके से यह देखिए यह secondary में अगर यह 12-0-12 का होगा तो यह 12 होगा यह 0 होगा यह 12 होगा इस तरीके से बीच में magnetic field बनेगा तो इसको क्या करेगा step down करेगा यानि कि 220 बोल्ड से यह 120-0-12 बनाएगा यह इसको transfer कर गया बीच में magnetic field बनता है और इसमें जो यह यह पत्तियां लगी हुई रहती है ना यह core इनी का सबसे बड़ा रोल रहता है transformer में तो यहाँ पर क्या होता है यह देखिए यह live हुई यह neutral हुई यहाँ से live neutral दोगे तो यहाँ पर आपको 120-12 मिलागी तो यहाँ पर क्या होता है जो 120-12 देख आपसमा continuity आ रही थी ना इसमें वो बिलकुल अंदर से एक ही होती मैंने आपको डाइग्राम में दिखा दिया ना एक ही होती तीनो तीनो में और इनका resistance कम होता है इसलिए continuity आती इसका resistance ज्यादा होता है क्योंकि यह high voltage के लिए होती है यह 220V के लिए तो इसका resistance ज्यादा होगा और यह कम voltage आउटपूट कर दी तो इसका resistance कम होगा इसका resistance आपको 157 के something मिल रहा था और इसका resistance आपको 0,4,5,6,8 के something आपको मिलेगा तो इस तरीके से तो आपस में हमने इसके pair ढोट लिए वैसे ही इसमें भी आप देखिए दूसरे transform अगर 5 wire वाले की बात करें तो सबसे पहले आपको code ले testing यानि कि आपको multimeter के माध्य हमशे करनी रहेगी अगर आपको जानकारी नहीं है अगर आपको लगता है कि इनपूट आउटपूट में आपको जानकारी नहीं है तो सबसे पहले आप एक तरफ की दो वायर पर इस तरीके से कर लीजिए यह देखिए यहां पर 120 एक तरफ 120 आ गया अब दूसरी तरफ का भी हम चेक करेंगे वैसे तो पता है कि 120 बारक है फिर भी हम चेक करेंगे कि आपस में कट्टूटी आ रही की नहीं यह देखो बिल्कुल तो इसमें हमने चेक कर लिया एक जिस तरफ 120 आ रही है वहां पर हमने इस तरफ हमने AC वोल्ट इंपूट कर लेनी है इधर से हमने आउटपूट कर लेनी है जो भी आउटपूट करेगा 200 भी स्पूर्ट हमने इसमें दे दिया है चलिए इसको हम अन कर लेते हैं और अन भी हो चुका है अब यहां पर करना क्या है आप हमने से देखिए और यहां पर कम वोल्टेज के ट्रास्फोर्मर रहेंगे तो current नहीं लगेगा हमें ठीक है current बिलकुल भी नहीं लगता है अगर कम वोल्टेज के रहेंगे ज्यादा वोल्टेज आउटपूट के रहेंगे तो current बिलकुल लगेगा इसलिद्धान से अब यहां पर हमने AC वोल्ट पर रखना है इसको 200 क्योंकि यह AC वोल्ट आउटपूट करता है DC नहीं करता है ठीक है DC रेक्टिफायर इसमें लगाना पड़ता है तब जाके DC आउटपूट करता है यानि कि 7 वोल्ट मानके चलिए यह 7 वोल्ट आउटपूट कर रहा है इन दोनों वायर से तो आप कहीं पर नोट कर लें और याद रखना दोस्तों घर पे अगर आपकी कम वोल्टेज आ रही है तो एक कम वोल्टेज ही आउटपूट भी करेगा अभी हमारे घर पे 186 वोल्ट तो बाद में हो सकता है थोड़ा सा 220 वोल्ट जब वहाँ पर बढ़ जाए तो हो सकता है 9 वोल्ट भी आउटपूट करने लगे इसलिए जब भी आप चेक करें तो 220 वोल्ट होना जरूरी है तब जाके आपको पता चलेगा कि यह कितना आउट आउटपूट पर ही आउटपूट डिपेंड होता है अगर वहाँ पर कम वोल्टेज आएगी तो यहाँ पर भी आउटपूट भी कम वोल्टेज करेगी तो ठीक है याद रखना इस चीज़को अभी हम अभी जैसे 166-186 वोल्ट हमारे घर पे है तो आउटपूट उस हिसा साथ वोल्ट कमान के चलते है वैसे 9 वोल्ट का होना चाहिए एक तरफ से जब आपकी वोल्टेज बड़ी कि तो यह 9 वोल्ट आउटपूट ली हो जागा अब यहाँ पर यह कितने वोल्ट आउटपूट कर रहा है इसका भी देख है तो यह एक तरफ से 9 और दूसी तरफ स यानि कि 10 वोल्ट करीब-करीब यह आउटपूट कर रहा है वैसे तो 12 zero बारका होना चाहिए लेकिन यह गलत वोल्टेज आउटपूट कर रहा है और दिखाता हूं आपको मैं पहले समझा देता हूं 12 zero बारका है न यह देखिये वैसे तो 12-0-12 क्योंकि voltage अभी कम है तो कम voltage आउटपूट कर रहे हैं तो अपी बता दिता हूं इस वायर पर में इस तरीक से टेच करेंगे और यह 0 का है ठीक है इह अलग color की वायर है तो 0 की रहेगी तो 0 और यह 9 वोल्ट आउटपूट और इस तरफ में यह कर रहा है महने कि वही 9.5 के something output कर रहा है, अगर इसको 0 को हटा लो और इन दोनों में करो तो 9.5 दोनी केतना होता है, 9.21,18,19 वोल्ट, 19.5 के something ये करेगा, इन दोनों से 2 वोल्ट आउटपूर्ट करेगा, और इधर से ये करेगा, यह रहता है, यानि की खेल इसमें, अगर 12.0 बारक आया है, मै 12.0 बारक के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसो होमजेटर बगरे के लिए, इन बटर बगरे के लिए, और दूसरा इसको आप 12 वोल्ट का बना सकते हैं, अगर आपको 12 वोल्ट की जरूरत है, तो सिर्फ जीरो और 12 वायर को आप एक रेक्टिफार के साथ जोड़ो, यह 12 वो बन रही, साथ में किस तरीके से हमें सभी वायर्स को अलग-लग करना है, बता दिया ना, किलियरली कि सभी वायर्स के आपने सबसे पहले कोल्ड में, यानि कि इसको आप करके टेस्ट करने है, किन-किन वायर्स के पेर बन रहे है, किन-किन वायर्स में आपस में नहीं है कोई भी रीडिंग नहीं मिलेगी अगर रीडिंग गलती है गलती से अंदर से ट्रास्फॉर्मर अरींग है ट्रास्फॉर्मर धी ओसलों पोरimming दिक्कत करने लगेगा तो यह रहता है ठीक है आई हूब कि वीडियो पसंद आई हो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेर कर लेना एक प्यारा से कमेंट वहस करना थैंक यू